शूप्रभाद बच्चों आज संस्क्रित में पढ़ेंगे चतुर दसा पाठाह नीती नौ नीतम इससे पहले प्रीवेस वीडियो में आप लोगे ने 1, 2 और 3 इस लोग का अनुवाज जाने थे अब जो है नंबर 4 से स्टार्ट करते हों कि क्या कह रहा अहिम निपम अहीम निपम अहिम मींस होता है सर्प सार्दुलं मींसी सेर किटिंच मींस होता है बर मदुमखी बालकम मिन्स सिसू जो बालक होते है ना, परस्वानम दूसरी का कुत्ता सुप्तान सूते हुए और ना मिन्स नहीं बोधियत मिन्स जगाना चाहिए कहने का मतलब क्या हो रहा है कि सर्प राजा मदुमखी और मक्की सर्प राजा सारदुलम सारदुलम मिन सेर किटिंच मदुमक्खी बालक सीसू और दूसरे का कुत्ता परस्वानम दूसरे का कुत्ता और क्या मुर्ख ये जो साथ ऐसे प्राणियें जिन्हें यदि वो सो रहे हो तो नहीं जगाना चाहिए कहने का मतलब क्या है यदि सर्प, राजा, सीह, मक्खी, सीसू, दुसरे का कुत्ता, मुर्ख ये जदि सातो सो रहे हो और उन्हें जगा दो तो परिणाम ठीक नहीं होता अर्थात कुछ भी हो सकता है राजा सो रहे हो उन्हें जगाने वाले को उनके क्रोध के क्या हो जाए एक प्रकार से भागी हो जाए क्रोध के और कुछ भी दंड पा सके सर्प को जगाओगे तब तो खत्रे मोल ले नहीं है है इसी प्रकार से अन्न जो है जैसे मक्ही है तो वो बैठा हुआ है उसको आप जगाओगे इधर उदर तो उड़ेगा तो आपी को नुकसान है सीसु को जगाओगे तो रोएगा दूसरे का कुत्ता है वो पता चला विद्यार्थी सेवका पांथा सुधार्तो भैकात्र भंडारी प्रतिहारी चा सब्त सुप्तान प्रबोधियत उपरियुक्त में क्या नहीं करना था जगाना नहीं चाहिए था लेकिन अभी जो इसलोक दिया हुआ है उसमें जगाना चाहिए उपरियुक्त जो ये लिखा ह हुआ है इस लोग में साथ को नहीं जगाना चाहिए। तो किन साथं को जागाना चाहिए दिया हुआ यहां पर विद्यार्थी सेव का विद्यार्थी सेव पांथा मिनस होता है रहगीर रास्ते में जो चलते हैं रहगीर रास्ते में चलने वाले को क्या बोलते हैं पथि रहगीर और छुधार्तो छुधार्तो मिनस होता है भूखा वेक्ती और भैकात्रा भै मिनस होता है डरा और द्वारपाल प्रतिहारी चा सब्त सुक्तान प्रबोधियत इन सातों को सोते हुए हो यदि सो रहे हो तुझी नहीं जगा देना चाहिए अब आपको पता हो गया कि किसको जगाना चाहिए और किसको नहीं जगाना चाहिए तो किसको नहीं जगाना चाहिए पढ़ लिए अब किसको जगाना चाहिए विद्यार्ची हैं विद्यार्ची दी सो रहे हैं तुने जगा दीजिए ताकि वो अपनी विद्याग्रहन कर सके बढ़ाई कर ले इसलिए मम्मी और पापा जो जगाते हैं बच्चों और सेवक है त इसलिए उनको भी में जगादीजिये, रहगीर है, रास्ते में जगादीजिए, सो गया है विस्राम करने के लिए तो आगे बढ़ने के लिए उनको याद दिलाईए कि आपको जाना तो ये आपका पुन्य का काम हो जाएगा और क्या भूखा वेक्ति है कोई वेक्ति बहुत भूखा है और सोया हुआ है तो उनको जगा देजिए कि आपको पहले भोजन करना है डरा हुआ वेक्ति है उनको जगा देजिए ताकि वो अपना जो डर है वो विस्मृत कर सके भंड इस लोग देखते हैं कामं क्रोधं तथा लोगं स्वादं संग्रार कौतुके अति निद्राम अति सेवां चा विद्यार्ति हर्ष्ट वर्जियत अब यहाँ पर दिया हुए है कामं कामं मिन्स होता है काम क्रोधं लोभ श्वाद श्वाद मिन्स हैना टेश्ट श्रिंगार कौतुके कौतुके मिन्स होता है खेल अति निद्राम अति निद्रा जरुवत से ज्यादा सोना अति सेवा और अति सेवां चा अति आनंद यह जो आठ है न ऐसे आठ कौन-कौन सा काम, क्रोध, लोब, स्वाद, स्रिंगार, खेल स्रिंगार मीज़ ज्यादा सजना सवरना तो ये इसको और स्वाद स्वाद को भी नहीं देखना चाहिए विद्यारती को जो भी मिले चुप-चाप खा करके अपना जो इसमें ध्यान नहीं देना चाहिए कि क्या मिले, क्या खाना है, क्या पीना है बल्कि जो घर में तयार है जो घर में पकाय भोजन है उन्हें प्रसाद रुप में उसे एकसेप ग्रहन कर लेना चाहिए और ये सब चीज में ज़ो है ज्यादा दिमाग नहीं लगाना चाहिए स्रिंगार, खेल है अति निद्र है, ज्यादा अधिक नहीं सोना चाहिए अति आनंद को तुके, ये क्या करना चाहिए विद्यार्थी को विद्यार्थी को इन आठों को जो है त्याग देना चाहिए कहने का मतलब ये आठो विद्यार्थी के सत्रू हैं अर्था विद्यार्थी को इन्हें छोड़ देना चाहिए और यदि इन्हें छोड़ देता है विद्यार्थी तब सभी साइट से उनका मन हट करके एकाग्र चित होकर के वह विद्यार्जन करता है इसलिए विद्यार्थि अर्ति आनंद ये आठो विद्यार्थि के क्या है सत्रू हैं अता विद्यार्थि को इने वर्ज येत छोड़ देना चाहिए नेक्स्ट इस लोग देखते वरं प्राण परित्यागो मान भंगेन जीवनात प्राण त्यागे छडं दुखं मान भंगे दिने दिने वरं मिन्स होता है स्रेष्ट प्राण परित्यागे मृत्यू मान भंगेन अपमानित और जीवनात मिन्स होता है जीवन से वरं प्राण परित्यागो वरं मिन्स क्या होता है स्रेष्ट क्या स्रेष्ट प्राण परित्यागो प्रान को त्यागना मृद्यू को वरन करना स्रेष्ट है ऐसा क्यों कहा है किसके अप्यक्षा मान भंगेन जीवनात किसके अप्यक्षा अप्मानित होकर जीवन जीने के अप्यक्षा मर जाना स्रेष्ट है अप्मानित होकर जीने से मृद्यू स्रेष्ट है प्रानत यागे चरंग दुखम मान भंगे दिने दिने अर्थात मृत्यू में एक बार दुख पा होता है किन्तु जो अपमान मान हानी से हमेशा जो है इंसान को दुख होता रहता है इसलिए अपमानित होकर जीवन जीने के पेक्षा मृत्ति उस्रेश्ट है कहने का तात्पर यहां पर यही है कि हमें ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे हमें अपमान जनित जो है अपमान की इस्थिती का जो है क्या करना पड़े उसे सहन करना पड़े या अपमानित होना पड़े हमेशा हमें ऐसा काम करना चाहिए जिस से किसी वेक्ती को ठेज भी ना लगे और कोई अपमानित ना हो तो जब कोई किसी के द्वारा हम किसी को हम अपमानित नहीं करेंगे तो कोई वेक्ती हमें अपमानित नहीं कर सकते और यदि कोई वेक्ती जान बुद करके कुछ भी अपमानित करते हैं तो उसका इफेक्ट आपके उपर नहीं पड़ेगा जब आप अच्छे हो नेक्स्ट है प्रिवाक्य प्रदानेन सरवेत उस्यंति जन्तवह तस्मात तेव वक्त अब्यम बचने का दरिद्धा प्रिवाक्य प्रदानेन प्रिवाक्य प्रदान करने से मींस जो मधूर वचन मधूर बोली से सभी जो जीव होते हैं वो संतुष्ट होते हैं क्या होते हैं संतुष्ट होते हैं सर्वेतु संतुष्ट होते हैं है प्रिवाक्य प्रदान करने से सभी जीवों को बताया गया है यहां तक का कुट्टे बिल्ली को भी आप थोड़ा प्रिवाक्य प्रदान करने से मिठी जुबान बोलने से उल्लोग भी दुम हुलाते हुए आपके पीछे चले आते तो फिर अन्य जीवों को और क्या ले कहने का मतलब प्रिवाक्ष प्रदान करने से सभी विक्ति सभी जीव संतुष्ट होते हैं खुस होते हैं तो तसमात देव वक्त अब्यां वचने का दरिदता जदी ऐसा है तो फिर हमें वैसा ही बोलना चाहिए जिससे सभी जीव संतुष्ट हो और सभी जीवों को अच्छा लगे वचन में कैसी दरिदता वचन में कैसी गरीबी किसी विक्ति का सम्मान करने के लिए आपको कुछ ख अच्छा बोल सकते हैं और इस प्रकार से मधूर वचन निकाल करके मधूर वचन से बोल करके हम सभी को संतुष्ट कर सकते हैं इसलिए हमें कैसा बोलना चाहिए तो बोले मधूर वचन बोलना चाहिए जिससे सभी लोगों को अच्छा लगे किसी को क्याना लगे हट कोई ना पहुचे हमारी जुबान से किसी को हट ना लगे इसका ध्यान रखना चाहिए और कहाँ भी गए है क्या ऐसी बानी बोलिये मन का आपा खोए और रन को सीतल करे आपो सीतल होए कहने का मतलब ऐसी हमारी बानी होना चाहिए जिससे दुष्टरों को भी तो अच्छा लगे और बोलने के बाद हमें भी अच्छा लगे इस प्रकार से जो है वचन इस प्रकार से गोली का प्रियोग करना चाहिए नेक्स्ट है दुष्टा भारिया सठब मित्रम नित्योष्च तरदायक ह ह। ससर पेच अघ्रीह वासो मित्ति रेवना संसेह जिस घर में दुष्टा भारिया दुष्ट मतलब होता है समझते हो दुष्ट ही होता है दुष्टा भारिया मिन्स होता है पतनी इस्त्री तो जिस घर में दुष्ट इस्त्री सठम मित्रम कप्टी मित्र भृत भृत मिन्स होता है नौकर भृत मिन्स क्या होता है नौकर और ज साप का वास हो चाग्रिये वास हो मृत्यू रेवना संसेह तो ऐसे जो घर में होता है वहां मृत्यू निश्चित होता है जिस घर में दूष्ट इस्त्री कप्टी मित्र जवाब देने वाला नवकर और साप का वास होता है ऐसे घर में मृत्यू का वास होता है था मृत्यू न बिश्चित होता है इसलिए ऐसे घर में नहीं निवास करना चाहिए ओके नेक्ष्ट है लास्ट इस लोग मुलम भुजंगय सिखरम प्लवंकय साखा विहंगय पुश्मानी भिंगय आश्यव्यति दुष्ट जनय समस्तेन चंदनम मुंचती सी तलत्वम क्या कहा गया है मुलम मिन्स क्या होता है जड होता है भुजंगय सरपो से सिखरम चूटी प्लवंकय बंदरों से साखा डाल विहंकय पक्षियों से भिंगय ब्रम्रों से आश्यव्यति सेवित होता है दुष्ट जनय मिन्स होता है दुष्ट जनों से मुंचती मिन्स होता है छोड़ता है सीतल तो हम सीतलता को मूलम भुजंगे सिखरम प्लवंके चंदन के मूल में सर पर रहते हैं चंदन के जो मूल होता है उसमें क्या रहते हैं सर पर रहते हैं सिखर पर क्या रहते हैं बंदर रहते हैं चंदन के मूल में सर पर रहते हैं जड में और सिखर में साखाओं पर पक्षी और पुस्पो पर घ्रमर रहते हैं इस प्रकार समस्त दुष्ट प्राणियों के सेवित होने पर भी चंदन का क्या गुण रहता है चंदन अपनी सीतलता को नहीं छोड़ता है इस प्रकार से व्यक्ति को क्या करना चाहिए अनेक प्रकार के दुष्ट लोगों के संसर्ग होने के बाद भी अनेक प्रकार के दुष्टों से संपर्क होने के बाद भी अपना जो मूल सभाव है गुण है उसे वे अच्छा व्यक्ति को नहीं खोना चाहिए दुष्ट के साथ मिल करके दुष्टता नहीं करने चाहिए बलकि प्रयास ये करना चाहिए कि दुष्ट वेक्टे भी अच्छा बन जाए है ना तो इस प्रकार से ये अपलों का नीती नो नीतम कंप्लीट होता है इसमें यदि किसी भी बच्चे को कुछ भी डाउट होता है तो वे जो है अवश्या कंसल करेंगे ओके